नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar तकरीबन 20 सालों से राज्य के मुखिया हैं। भले ही इन किन प्राकीर्ण वो राज्य के सीएम के तौर पर काबिज हैं, अब लोग यानी कि जेडीयू के कार्यकर्ता उन्हें भारत रत्न देने की मांग कर रहे हैं। क्या सीएम नीतीश सचमुच इस योग्य हैं कि उन्हें भारत रत्न दिया जाए? ये हम जानने आए हैं ex IPS officer Amitabh Das ji के पास। आइए इनसे जानते हैं कि इनका क्या मानना है। सर, जेडीयू के कार्यकर्ता सीएम नीतीश को भारत रत्न देने की मांग कर रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
अब इस पर कहना क्या है, देखिए ये दुर्भाग्य की बात है, अभी बिहार में लाखों लोग बाढ़ पीड़ित हैं, कई ज़िले बाढ़ में डूबे हुए हैं और दो दो तीन तीन दिन से लोग भूखे हैं, बच्चे भूख से बिलबिला रहे हैं, चूड़ा गुड़ तक सरकार नहीं खिला पा रही है। और यहाँ जो पलटू राम के चमचे हैं, भारत रत्न भारत रत्न खेल रहे हैं। देखिए ये विशुद्ध चमचागिरी है और कुछ नहीं है। वो चमचों को भी मालूम है कि भारत रत्न नहीं मिलने वाला है, लेकिन वो चाहते हैं कि जो पलटू राम है उनकी नज़र में थोड़ा वो अपना नंबर बनवा लें, जिससे कि जब विधानसभा चुनाव आए तो उनको कुछ टिकट उकट मिल जाए। तो इसलिए पटना में टुटपुंजिया नेताओं ने मतलब होर्डिंग लगवाए हैं, जदयू कार्यालय के पास भी और भी जगह भारत रत्न। देखिए दर्शकों को मालूम होगा भारत रत्न के बारे में देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और उन्नीस सौ चौवन में इसको शुरू किया गया था, उन्नीस सौ चौवन में इसको प्रारंभ किया गया था। और इसमें कोई ऐसी धनराशि नहीं मिलती है कि इसका जो पदक होता है वो पीपल के पत्ते के आकार का पदक होता है, कांसे कांसे का पदक होता है, ब्रॉन्ज का।
जी।
उसकी एक और सूरज की आकृति रहती है, एक और राष्ट्रीय चिन्ह बना रहता है अशोक स्तंभ। और ऐसे इसको मतलब इसमें धनराशि नहीं मिलती है, लेकिन एक सम्मान है, देश का सबसे बड़ा सम्मान है, तो कुछ सुविधाएं मिलती है। जैसे जब हम हवाई अड्डे पर जाते हैं तो बाकी सारे लोगों की बहुत कड़ी सुरक्षा जांच होती है, जूते मोजे सब खुलवा लिए जाते हैं, लेकिन भारत रत्न वालों को हवाई अड्डों पर, देश के हवाई अड्डों पर सुरक्षा जांच से छूट रहती है, उनकी सुरक्षा जांच नहीं होती।
हम्म।
ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया कि क्या-क्या उनको सुविधाएं मिलती हैं। और देखिए तो बहुत बड़ा सम्मान था, लेकिन अभी पिछले कुछ सालों से जैसे हर चीज़ में देश में गिरावट आई है, भारत रत्न में भी गिरावट आई है। अब उसको क्या कर दिया गया है कि उसका भी राजनीतिकरण हो गया है। जैसे मैं उदाहरण देता हूँ, इसी साल मतलब पंद्रह दिन में मुझे लगता है पाँच छः लोगों को मोदी सरकार ने भारत रत्न दे दिया। मतलब ऐसा लगा कि भारत रत्न नहीं, ये पार्ले जी बिस्किट हो, उस तरीके से बांटा जा रहा था। अब उसको देखिए, एक मैं उदाहरण देता हूँ Karpoori thakur की बात। Karpoori thakur उन्नीस सौ अट्ठासी में ही दिवंगत हो गए थे। अभी उन्नीस दो हज़ार।
चौबीस चल रहा है, छत्तीस साल से किन्हीं को नहीं याद था कि इनको भारत रत्न देना है। लेकिन जहाँ बिहार में जातीय जनगणना की रिपोर्ट आई और जहाँ पता चला नरेंद्र मोदी को कि बिहार में छत्तीस प्रतिशत आबादी अत्यंत पिछड़ी जाति की है, बस एकदम आनन फानन में Karpoori thakur को भारत रत्न दे दिया गया। क्योंकि मतलब लोकसभा चुनाव में सेंधमारी करनी थी अत्यंत पिछड़ी जाति के वोट बैंक में। तो यदि आप भारत रत्न का दुरुपयोग कर रहे हैं वोट बैंक में सेंधमारी के लिए, तो ये तो बहुत शर्म की बात है। भारत रत्न इसके लिए नहीं बना था कि कल आप मल्लाह वोट में सेंधमारी के लिए मुकेश सहनी को भारत रत्न दे दें, उसकी एक गरिमा होती है। फिर जैसे आडवाणी जैसे विवादित व्यक्ति को भारत रत्न दे दिया गया, उन्होंने जो रथ यात्रा निकाली थी दो उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ नब्बे में, जहाँ जहाँ से रथ गुजरा था आडवाणी का, वहाँ वहाँ खूनी दंगे भड़क गए थे, सैकड़ों लोग मारे गए थे। तो कायदे से उस आदमी को तिहाड़ जेल में होना चाहिए, लेकिन यहाँ हिंदुस्तान है, यहाँ उल्टी गंगा बहती है, भारत रत्न लेके घूम रहा है। तो ये सब बातें हैं। अब देखिए पलटू राम की जहाँ तक बात है तो ये भारत रत्न क्यों इनको मिलेगा? पलटू राम की जो पहचान है, देश भर में पहचान है, वो पहचान है कि ये माफिया सरगनाओं के आज्ञाकारी चपरासी हैं, है ना। अभी इसी तस्वीर में दर्शक देख रहे हैं कि किस तरह पलटू राम हमारे माफिया डॉन अनंत सिंह के सामने चपरासी की मुद्रा में खड़े हैं। ये अनंत सिंह मूछ पर ताव देते हुए सीएम हाउस जाता है, मुख्यमंत्री आवास, और पलटू राम इसके साथ बंद कमरे में गुफ्तगू करते हैं। ये तो भारत रत्न का लक्षण मुझे नहीं दिख रहा है। पिछले साल आनंद मोहन को पलटू राम ने जेल मैनुअल में संशोधन करके जेल से छोड़ दिया एक खूनी को, इसलिए क्योंकि इनको राजपूत वोट बैंक में सेंधमारी कर दी थी। तो जो मुख्यमंत्री माफिया सरगनाओं का चपरासी हो गया, उसको भारत रत्न अब क्या देंगे?
लेकिन लेकिन सर यहाँ पे सीएम नीतीश जो हैं उन्हें जनता या उनके समर्थक उन्हें जो है विकास पुरुष सुशासन बाबू भी कहती है।
अब चमचे लोग तो कुछ कह सकते हैं, लेकिन क्या विकास पुरुष क्या है? डेली बिहार में तीन से चार पुल सुबह से शाम तक बह जाते हैं। विकास का मैं आईना दिखा रहा हूँ पलटू राम को। और जिस दिन यदि चार पांच पुल बहते नहीं हैं बिहार में, तो लगता ही नहीं है कि मैं बिहार में रह रहा हूँ। मतलब मुझे थोड़ा संदेह हो रहा है कि मैं हो जाता है कि मैं बिहार में हूँ या नहीं, यदि सुबह से शाम तक चार पांच पुल के बहने की खबर नहीं आए। तो जो विकास है, तथाकथित विकास जो है, वो तो पूरा भ्रष्टाचार के इस पर टिका हुआ है, बुनियाद पर टिका हुआ है। जो बिहार के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला है, सृजन घोटाला जिसको कहते हैं, दो हज़ार पाँच सौ करोड़ का है, वो भी पलटू राम के कार्यकाल में ही हुआ। तो विकास की कोई बात नहीं है। इतना बड़ा जातिवादी मुख्यमंत्री बिहार के इतिहास में नहीं हुआ था, जो पूरे बिहार को कुर्मिस्तान बना रहा है और कुर्मी के अलावा उसको कुछ दिखाई नहीं देता। अभी nitish kumar जी जो अपना एक राजनीतिक उत्तराधिकारी भी चुना है मनीष वर्मा को, तो वो भी कुर्मी ही चुन के लाया है। तो बिहार में कुर्मी के अलावा भी तो लोग रहते हैं, तो ये सब भारत रत्न के लक्षण नहीं है। और फिर पलटी मारने का जो इनका है, हर इतना जो ये रंग बदलते हैं nitish kumar, जिसकी वजह से देश भर के गिरगिटों ने इनको अपना कुल देवता मान लिया है। और गिरगिटों ने आपस में पंचायत की और कहा कि हम लोग क्या रंग बदलते हैं जितना nitish kumar रंग बदलते हैं। तो इनको कुल देवता माना है गिरगिटों ने।
और तो ये किसी मतलब भारत रत्न का लक्षण नहीं है कि आप इतने बड़े अवसरवादी हैं, आपकी कोई वैचारिक प्रतिबद्धता नहीं है। आप कभी कहते हैं बीजेपी को बड़का झूठा पार्टी और फिर कूद कर भाजपा की गोद में बैठ जाते हैं।
अब तो वो pmmodi के सामने बार बार दोहरा रहे हैं कि अब पलटी नहीं मारेंगे, हमसे गलती हो गई थी, अब गलती नहीं करेंगे।
तो अब तो अब वो कौन सत्य हरिश्चंद्र हैं कि उन्होंने कह दिया तो कह दिया। ये तो कहते थे पलटू राम की मिट्टी में मिल जाऊंगा लेकिन भाजपा के साथ नहीं जाऊंगा, फिर कूद के चले गए। तो ऐसा तो नहीं ना है कि सत्य हरिश्चंद्र हैं कि एक बार इनके मुंह से जो वचन निकल गया तो वो निकल गया। ये ऐसा भी नहीं है कि एकदम रघुकुल के हैं कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। तो पलटू राम है, कल को फिर पलट जाएंगे। तो देखिए इन सब वजह से ये भारत रत्न के लायक नहीं है। मैं तो इन पर लानत भेजता हूँ, मुख्यमंत्री पर, ये लानत रत्न के लायक हैं। तो भारत रत्न की जो गरिमा है उसको इन लोगों ने गिराया है और इनके चमचों ने इस तरह के होर्डिंग्स लगाए हैं। ये बहुत दुर्भाग्य का विषय है। जी
आप पलटने की बात कर रहे हैं कि पलट जाते हैं इसलिए नहीं मिलना चाहिए या क्या पलट पलट जाएंगे, लेकिन आ, कहते हैं कि राजनीति और प्यार में सब कुछ जायज़ है।
नहीं, बहुत क... जी नहीं, सब कुछ जायज़ है तब तो तो फिर क्यों ये पलटू राम किसी को ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हैं, क्यों कहते हैं? तब तो फिर यदि सब कुछ जायज़ है तो कल दाऊद दाऊद इब्राहिम भी राजनीति में आ जाएगा तो उसको भी लोग कहेंगे कि इसमें सब जायज़ है, इन्हीं को प्रधानमंत्री बना दिया जाए। ऐसी बात नहीं है। राजनीति में भी एक आपका आपकी वैचारिक प्रतिबद्धता होनी चाहिए, ईमानदारी होनी चाहिए। आप राजनीति को का स्तर इतना गिरा नहीं सकते जैसा पलटू राम ने गिरा दिया है कि बिहार को कुर्मिस्तान बना रहे हैं, सृजन घोटाला हो रहा है, पलटी मार रहे हैं, अनंत सिंह के जूते साफ कर रहे हैं। तो भारत रत्न के लायक तो मुझे नहीं लगते। और अगर इनको मिल गया तो वही कहावत याद आएगी मुझे कि छछूंदर के सर पे चमेली का तेल। जी
आ, आ, आपको नहीं लगता कि बिहार में बहुत सारे मतलब सड़कें बनी, पुल पुलिया बनी चारों तरफ, तो कहीं ना कहीं जनता इसलिए भी उन्हें विकास पुरुष कहती है?
जनता विकास पुरुष यदि मानती तो अपने तीसरे नंबर पर नहीं आती इनकी पार्टी, है ना। तैंतालीस विधायक है मात्र। ये तो पलटी मार मार के बने चिपके हुए हैं फेविकोल लगा के। लेकिन जनता यदि इनको विकास पुरुष मानती तो इनकी ये दुर्गति नहीं होती कि तैंतालीस सीटों पर आ गए, है ना। इसलिए और आप देखिए भ्रष्टाचार, मैंने कहा ना कि हर दिन चार पांच पुल बहते हैं, तो ये क्या है? शिक्षा देखिए चौपट हो गई है बिहार में, कोई परीक्षा नहीं होती जिसमें पेपर लीक नहीं करता है। शिक्षा व्यवस्था चौपट है, स्वास्थ्य चौपट है, कानून व्यवस्था चौपट है। तो आप सिर्फ पलटी मार मार के आप कुर्सी से चिपके हुए हैं, इसको तो मैं विकास पुरुष का लक्षण नहीं मानूंगा। जी
ये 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 बताएं सर कि जिस तरह से आ, लोग कहते हैं कि सीएम नीतीश जो है बिहार आ, में एक जंगल राज खत्म करके, आपने सृजन घोटाला की भी बात की, तो ये सृजन घोटाला का तो आज कोई नाम भी नहीं लेता है।
नाम नहीं लेता है इसको तो आप nitish kumar का मीडिया प्रबंधन कह सकते हैं। <laughs> मीडिया प्रबंधन इतना अच्छा है पलटू राम का, उन्होंने ज़्यादा आज पटना के अखबार ज़्यादा निकालने लगेंगे सृजन घोटाला पर तो सबका सरकारी विज्ञापन बंद करवा देंगे पलटू राम। जनसंपर्क विभाग से जो करोड़ों रुपया के सरकारी विज्ञापन मिलते हैं अखबारों को, यदि अखबार वाले ज़्यादा सृजन घोटाला की चर्चा शुरू कर देंगे तो उनका सरकारी विज्ञापन बंद हो जाएगा। तो ये तो आप कह सकते हैं कि मीडिया प्रबंधन ऐसा है पलटू राम का कि इनकी चर्चा नहीं होती, लेकिन ये तो सच्चाई है कि सृजन घोटाला बिहार के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला है। और आप जंगल राज की बात करते हैं तो ये जो माफिया सरगनाओं के चपरासी बने हुए हैं, ये जंगल राज नहीं तो ये कौन सा राज है? ये तो महाजंगल राज की स्थिति है। जी।
हमसे बात करने के लिए शुक्रिया सर।
जी, आपका भी।
तो ये थे ex ips अधिकारी अमिताभ दास, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि चमचागिरी करने वाले लोग, तेल लगाने वाले लोग, टीटीएम करने वाले लोगों ने सीएम नीतीश के लिए के लोग, टीटीएम करने वाले लोग सीएम नीतीश के लिए भारत रत्न मांग रहे हैं, लेकिन वे भारत रत्न के काबिल नहीं। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया कि उन्हें भारत रत्न दिया जाए। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार ज़रूर दें। धन्यवाद।